sanatan dharma तथा भगवान के उपदेश नित्य हैं। एक बात बहुत रहस्य की तथा बहुत बढ़िया सुनाई जाती है। जैसे भगवान वास्तव में सत हैं, प्रत्यक्ष हैं। संसार में शास्त्र तथा महापुरुष भी कहते हैं कि यह बात इत्थंभूत है। इसी प्रकार धर्म सनातन एवं शाश्वत है। कर्मयोग, भक्ति योग तथा ज्ञान योग उसी के ही अंतर्गत है। वेद, श्रुति, स्मृति सब भगवान के ही विधान है, उन्हीं की नीति है। परमात्मा की तरह यह भी सदा नित्य है। इनके लिए भय की आवश्यकता नहीं। sanatan dharma लुप्त हो जाएगा, इसे जानने वाले संसार में नहीं रहेंगे। यह तो हो सकता है, किंतु फिर पुनः प्रादुर्भाव हो जाता है। महाभारत के नारायण उपाख्यान में लिखा है कि प्रलय काल में ये सभी धर्म तथा इनके पृथक पृथक योग सभी परमात्मा में ही विलीन हो जाते हैं। जब संसार उत्पन्न होता है तो वे पुनः प्रकट हो जाते हैं, ना कि उत्पन्न होते हैं। छिपे हुए प्रादुर्भाव होते हैं। जैसे भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे निष्पाप अर्जुन, इस लोक में दो प्रकार के निष्ठा मेरे द्वारा कही गई है। ज्ञान योग से सांख्य योग वालों को तथा कर्म योग से योगियों को। इसको नित्य बताया है। दो प्रकार की ये निष्ठाएं ही भगवान के सिद्धांत हैं। भगवान के वचन होने से भगवत धर्म हो गया। जब भगवान के वचन हैं तो उनका विधान हो गया। भगवान का विधान भगवान के साथ है, नित्य है, सदा भगवान के साथ ही रहने वाला है। जब प्रलय काल में भगवान सारी सृष्टि को समेट लेते हैं तो सारा संसार भगवान में ही विलीन हो जाता है। सारे धर्म भी उन्हीं में विलीन हो जाते हैं। दूसरे अध्याय के उनतालीसवें श्लोक में भगवान ने कहा है, हे पार्थ, यह बुद्धि तेरे लिए ज्ञान योग के विषय में कही गई है और अब तू इसको कर्म योग के विषय में सुन। जिस बुद्धि से युक्त हुआ तू कर्मों के बंधन को भली भांति त्याग देगा, यानी सर्वथा नष्ट कर डालेगा। यह तुम्हें सांख्य के विषय में बताया, अब तू उसी को योग के विषय में सुन। ऐसा कहकर भगवान ने योग की बड़ी प्रशंसा की। भगवान कहते हैं, इस कर्मयोग में आरंभ का अर्थात बीज का नाश नहीं है और उल्टा फल रूप दोष भी नहीं है, बल्कि इस कर्मयोग रूप धर्म का थोड़ा सा भी साधन जन्म मृत्यु रूप महान भय से रक्षा कर लेता है। इस योग के आरंभ का विनाश नहीं होता, क्योंकि यह अविनाशी है।
योग की जब तक पूरी प्राप्ति नहीं होती, जब तक वह जन्मता मरता रहता है। किंतु निष्काम भाव से किया हुआ इस योग का आचरण कल्याण करके ही छोड़ता है, इसका उल्टा परिणाम भी नहीं होता। सकाम कर्म के दो भेद होते हैं, एक तो कर्तव्य, उसे नहीं करता है तो पाप लगता है। दूसरा है काम्य कर्म, दूसरे को करने के लिए बाध्य नहीं है, करने वाले की प्रसन्नता पर ही निर्भर है। कोई सकाम भाव से कर्म करता है, यदि उसमें कुछ भूल हो जाती है तो वह पाप का भागी होता है। निष्काम कर्म करे, उसमें यदि भूल भी हो जाए तो वह दंड का भागी नहीं होता। मान लें कि आप अस्वस्थ हैं, मैं आपकी सेवा निष्काम भाव से कर रहा हूँ। रात में लालटेन जलाने की आवश्यकता पड़ गई, लालटेन जलाने लगा, अंधेरा तो था ही, अचानक ही उस लालटेन का शीशा फूट गया। मैं कर तो रहा था भला, किंतु हो गई हानि। जिसकी हानि हो गई वह यह नहीं कहता कि शीशे के दस आने लगे हैं, ग्यारह आने दो। वह सोचता है कि यह हमारे लिए, हमारे भले के लिए ही हुआ होगा, किंतु हानि हो गई। यदि मैं पश्चाताप करता हूँ तो वह कहता है कि आपका कुछ भी दोष नहीं है, आप तो भले के लिए ही करते थे, किंतु हानि हो गई। जो निष्काम भाव से कर्म करता है उसके कर्म में कुछ गड़बड़ी भी हो जाए तो वह दंड का भागी नहीं होता। इस धर्म का थोड़ा भी पालन महान भय से तार देता है। भगवान ने इस योग की बड़ी महिमा गाई है। उनतालीस में प्रतिज्ञा की और चालीस से इस अध्याय की समाप्ति पर्यंत इसी कर्मयोग का ही वर्णन चला। आगे यह भी कह दिया गया कि इसके फलीभूत होने में अड़चन उत्पन्न करने वाला काम, क्रोध या राग द्वेष है, इन्हें हटा देना चाहिए। ये काम, क्रोध, रजोगुण से उत्पन्न हुए हैं। यह महाशन अर्थात बहुत खाने वाले हैं तथा महापापी हैं। इनको तू शत्रु जान। फिर इनके नाश करने की भी बात बता दी। बुद्धि के द्वारा मन को वश में करके हे महाबाहु, तो इस काम रूप दुर्जय को, शत्रु को मार डाल। फिर आगे चौथे अध्याय के प्रारंभ में ही कह दिया, इस प्रकार यह योग मेरे द्वारा पहले सूर्य को कहा गया। सूर्य देव ने अपने पुत्र मनु से कहा, मनु ने इक्ष्वाकु से कहा, यह योग अविनाशी है। इस प्रकार परंपरा से इस योग को राजऋषियों ने जाना। यह बहुत काल से नष्टप्राय हो गया था, वहीं आज मैंने तेरे लिए कहा है। यह परंपरा से प्राप्त योग है। यह अदृश्य हो गया था। इस पुरातन योग को आज मैंने तेरे लिए कहा है, क्योंकि तू मेरा सखा है। यह योग अविनाशी है, इसका कभी विनाश नहीं होता।
यह अवश्य है। आगे भी जगह जगह देखिए, मैं भी यही बात बताई है। उन्होंने कहा है कि तुझे विज्ञान सहित ज्ञान कहूंगा, जिसको जानकर भी कुछ जानना शेष नहीं रहेगा। यह विद्या सब विद्याओं का राजा है, गोपनीयों में भी गोपनीय है, सबसे ज्यादा गोपनीय है। यह पवित्र वस्तु है, पाप भी इससे पवित्र हो सकता है। इससे उत्तम कोई भी पदार्थ नहीं है। इसका फल भी प्रत्यक्ष है, धर्ममय है। इतना होने पर भी करने में यह सुगम है, अविनाशी है। इतनी बातें बताई, यहाँ भी इसे अविनाशी बताया। इसी प्रकार से भगवान ने अपना स्वरूप बताया है। चौदहवें अध्याय के अंत में भगवान कहते हैं, ब्रह्म की मैं प्रतिष्ठा हूँ, ब्रह्म मेरा ही स्वरूप है। कैसा है? अविनाशी है, शाश्वत धर्म sanatan dharma भी मैं ही हूँ। एकांतिक सुख जो उच्च से उच्च कोटि का सुख है, अनंत सुख नित्यानंद मेरा ही स्वरूप है, अमृत भी मेरा ही स्वरूप है। ये सारी बातें कहीं सिद्ध यह हुआ कि भगवान से भिन्न कुछ भी नहीं है। एकांतिक सुख आदि सभी नाम ब्रह्म के ही हैं, यानी मेरा ही स्वरूप है। इसी प्रकार जो यह हमारा sanatan dharma है, इसका अभाव हो ही नहीं सकता। नास्तिकता चाहे कितनी ही क्यों ना बढ़ जाए, किंतु हमारे धर्म का कभी भी अभाव नहीं हो सकता। संसार में चाहे कितनी भी आंदोलन क्यों ना चल जाए, किंतु हमारा धर्म ज्यों का त्यों रहेगा। कोई यह बात कहे कि मैं ईश्वर और उनके विधान को नष्ट कर दूंगा, तो यह समझना चाहिए कि यह अभी तक बालक है। नास्तिकता से तो हानि ही होती है। महात्मा गांधी ने नाम के बल पर ही इतनी उन्नति की है। उन्होंने कहा कि उसी ईश्वर के नाम स्मरण से मुक्ति हो सकती है। वे स्वयं राम नाम के पुजारी थे। वे स्वयं राम नाम की महिमा गाते थे। वे ईश्वर में विश्वास रखने वाले थे, उच्च कोटि के आस्तिक थे। ये सब बातें समझनी चाहिए। संसार में जितने हिंदू हैं उनकी तो बात ही क्या, मुसलमान भाई भी भगवान को मानते हैं, वे भी अल्लाह खुदा कहते हैं। जैसे जल को वाटर, अप, नीर, जल, पानी आदि कुछ भी कह दो, जल से ही संबंधित है। जैसे जल के कई नाम हैं, वैसे ही परमात्मा के कई नाम हैं। मुसलमान भाई अल्लाह खुदा कहते हैं, आर्य समाजी भाई ओंकार कहते हैं, अंग्रेज लोग उसी को गॉड कहते हैं, सनातन धर्मी उसी को ही राम कृष्ण तथा अन्य कई नामों से पुकारते हैं, सिख भाई वाहे गुरु कहते हैं। नाम पृथक पृथक हैं, परमात्मा को सभी जानते हैं। बहुत से किसी भी धर्म को नहीं मानते। ईश्वर के विधान का नाम ही धर्म है।
sanatan dharma की समय पाकर कमी हो सकती है, किंतु अभाव नहीं हो सकता। पुस्तकें तथा उनके पन्ने नष्ट हो सकते हैं, किंतु उनमें जो लिखे गए हैं उन भावों को कौन नष्ट कर सकता है? किसी की भी सामर्थ्य नहीं है कि उन्हें नष्ट कर दे। शिलालेखों को नष्ट कर सकता है, किंतु जब ईश्वर प्रकट होते हैं तो वे पुनः प्रचार कर देते हैं। परमात्मा का यदि नाश हो तो धर्म का भी नाश हो। जब महाप्रलय होता है तो ये सब उस परमात्मा में विलीन हो जाते हैं। महासर्ग के आदि में फिर ईश्वर से प्रकट हो जाते हैं। जैसे सूर्य आदि सभी प्रकट होते हैं, वैसे ही धर्म प्रकट हो जाता है। यही बात समझनी चाहिए कि sanatan dharma का कभी विनाश नहीं होता। यह गीता में भी बताया गया है। वह नित्य है, सनातन है, उसका कभी भी विनाश नहीं हो सकता। भगवान स्वयं अवतार लेकर इसकी स्थापना कर देते हैं।